नमस्कार, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मेरा नाम प्रखर श्रीवास्तव है, स्वागत करता हूं आप सभी का Guru Ghantal में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे money laundering के ऊपर। अक्सर हम ये वर्ड सुनते हैं, अखबारों में पढ़ते हैं, अक्सर न्यूज़ में इसका जिक्र होता है। बड़े-बड़े नेता, अभिनेता सब इन चक्करों में पड़ चुके हैं। तो आज हम बात करेंगे कि money laundering होती क्या है। निकल पड़ते हैं आज के सफ़र पर। और दोस्तों, अगर आप मुझसे अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जुड़ना चाहते हैं तो ये मेरे हैंडल्स हैं। फेसबुक हैंडल है Prakhar dot Srivastava dot thirty nine. मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है रोवर अंडर स्कोर इंजीनियर। मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पे आप लोगों को ट्रैवलिंग रिलेटेड पिक्स मिल जाएंगी, वीडियोस मिल जाएंगी, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा वैगाबॉन्ड किस्म का लड़का हूं। मतलब मुझे घूमने फिरने का बहुत शौक़ है, लेकिन पिछले एक साल कोरोना आने की वजह से थोड़ा सा इस पर स्टॉप लग गया है। मगर फिर भी जब मुझे मौका मिलता है तो अपनी आवारा गर्दी में बाहर निकालता हूँ। तो आप इसमें एक बार विज़िट कीजिए मेरे इंस्टा हैंडल पर, अगर आप लोग को पसंद आए तो बहुत अच्छी बात है। एंड मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate cast bound seven. तो आप इन डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में भी मेरे साथ जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं और मैं आपको बताता हूं कि money laundering होती क्या है। देखिए, नेताजी हमारे ये जो विक्ट्री का साइन दिखा रहे हैं, असल में ये आपको बताएंगे कि money laundering होता क्या है। देखिए, money laundering को बहुत ही सिंपल तरीके से बताऊं तो पैसों की हेराफेरी। आप लोगों ने हवाला का नाम सुना है ना? गलत तरह से पैसे कमाना, काला धन बनाना, काले धन को फिर इन्वेस्ट कर कर वाइट धन बना लेना, ये सब money laundering के एग्जाम्पल है। वैसे money laundering का कोई सिंगल डेफिनेशन आपको कहीं नहीं मिलेगा। Money laundering को कहते हैं एक तरह से काला बाजारी करना। आपने गलत तरह से पैसे कमाए, उस पैसे को आपने गलत तरह से इन्वेस्ट किया ताकि सरकारी महकमों की नज़र ना पड़े, फिर आपने उसको वाइट बनाया और अपनी प्रॉपर्टी का हिस्सा बना लिया बिना किसी टैक्स को पे किए। इसे कहा जाता है money laundering. जब आप सिंपल लैंग्वेज में कहूं तो काले धन को वाइट धन बनाते हो इलीगल तरीके से। तो नेताजी आपको एक्सप्लेन करेंगे कि money laundering होती क्या है, क्योंकि हमारे देश में नेताओं के पास तो भर भर के पैसे हैं। और 1990 में, खासकर 1990 में बड़े बड़े नेताओं के नाम निकल कर आए थे money laundering में, क्योंकि उससे पहले हमारे देश में इतना पैसा था नहीं, तो ये कमाते क्या, ये चोरी क्या करते। 1990 के दौर में, जब 1990 का हिंदुस्तान शुरू हुआ, तब money laundering, हवाला, हवाला का नाम जब भी आता है डी कंपनी का नाम ज़रूर आता है। दाऊद इब्राहिम, छोटा शकील, छोटा राजन, इन लोगों ने हवाला से बहुत सारे पैसे कमाए। आज भी हिंदुस्तान में हवाला का नेटवर्क है, ऐसा नहीं है कि पूरी तरह एबोलिश हो चुका है डी कंपनी के जाने के बाद। तो money laundering हमारे नेताजी एक्सप्लेन करेंगे।
Money laundering को अगर मैं एक प्रॉपर डेफिनेशन बताऊं तो उसे क्या कहते हैं? Illegal earned as illegal money, मतलब जो इलीगल मनी आप कमाते हो, जो गैर कानूनी पैसा आप कमाते हो, उसे हम लोग कहते हैं money laundering. Money laundering is a way to hide illegal received fund. Through money laundering, money is invested in such activities or investments that even the investigating agencies are unable to locate the main source of the money. Illegal तरीके से पैसा कमाओ, उसके बाद उस इलीगल पैसे को किसी लीगल धंधे में लगा दो, ताकि किसी भी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को ये पता ही ना चले कि आपके पास जो इतने पैसे आ रहे हैं वो कहाँ से आ रहे हैं। उन्हें कानों कान खबर ही ना हो कि आप जो ये इलीगल प्रॉपर्टी बना रहे हैं ये कहाँ से बना रहे हैं। इसे कहते हैं money laundering. और नेताजी एक तरह के launderer हैं। Launderer का मतलब क्या होता है? जो कालाबाजारी करता है, जो money laundering करता है, उसे कहते हैं launderer. तो बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने इस पिक्चर में आप लोगों को बताया है how money laundering work. Money from illegal activities is deposit in numerous legitimate accounts, making it difficult to trace, so the money can be used freely. आपने इलीगल तरीके से, मान लीजिए गलत तरीके से पैसे कमाए, कोई सरकारी अफसर है, कोई नेता है, उसने गलत तरीके से पैसे कमाए और उसके बाद उसको लेजिटिमेट अकाउंट में हिंदुस्तान के डिफरेंट डिफरेंट बैंकों में अपने सगे संबंधियों के अकाउंट में डाला, उस पर इंटरेस्ट कमाया और उस प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट इन दोनों को वो अब इस्तेमाल करता है अपने लीगल काम के लिए। इसे कहते हैं money laundering. जो बड़े-बड़े अधिकारी होते हैं वो यही करते हैं। अपने घर में सबका अकाउंट खुलवाया बैंक का, जो भी करप्शन का पैसा होता है वो पैसा कभी अपने अकाउंट में नहीं डालते हैं, वो पैसा उन लेजिटिमेट अकाउंट्स में डालते हैं जो कि उनकी फैमिली मेंबर्स के हैं। उस अकाउंट में उन्हें लोन, अ, क्या बोलते हैं, इंटरेस्ट मिलता है। तो प्रिंसिपल मनी तो मिली ही मिली जो कि इलीगल थी, जो कि उनकी अपनी थी नहीं, प्लस इंटरेस्ट भी कमाया और इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को सोर्स भी पता नहीं चला। तो इसे कहते हैं money laundering. और जो करता है उसे कहते हैं launderer. अब एक बात मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि money laundering में ना प्रोसेस होता है, किसी भी तरह की चोरी चकारी का भी अपना एक प्रोसेस होता है। Money laundering में तीन स्टेप्स होते हैं। सबसे पहला होता है Placement. Placement क्या होता है? In this the launderer deposits cash illegally earned money in financial institution such as bank और other types of formal और इनफॉर्मल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। इसमें होता क्या है Placement में? Placement मतलब होता है कहीं पर रखना।
तो इसमें क्या होता है कि जो Launderer होता है, जो हमारे नेताजी हैं, उन्होंने इलीगल तरीके से पैसे कमाए। अब इलीगल तरीके से पैसे अपने घरों में तो रख नहीं सकते हैं, स्पेशल 26 की तरह की ताड़ पर चढ़ा दिया, भगवान को उस पर बिठा दिया, ठीक है। शुरू शुरू में ऐसा होता था, मगर जब से इनकम टैक्स वालों ने डंडा करना शुरू किया उसके बाद नेताओं की हालत ख़राब हो गई। तो Placement क्या तरीका होता है कि जो नेता होते हैं, जो भी Launderer होता है, नेता हो, अभिनेता हो, बड़े से बड़ा अधिकारी हो, कोई भी हो, जिसने भी गलत तरीके से पैसे कमाए हैं, वो सबसे पहले अपने पैसे को प्लेस्ड करता है। कहाँ पर? बैंक में डालेगा, अलग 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 लेजिटिमेट अकाउंट में, या तो किसी नॉन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में डालेगा। वो कभी भी हार्ड कैश अपने पास नहीं रखेगा और मैक्सिमम पैसा एक अकाउंट में नहीं रखेगा, पकड़ाने का डर रहेगा। तो सबसे पहले वो अपने प्लेस पैसे को प्लेस करेगा अलग अलग जगह। जैसे कि नेताजी हैं, उन्होंने उठाकर अपने पैसे को बैंक में डाल दिया, ठीक है। दूसरा स्टेप है Layering. Layering मतलब क्या होता है? लेयर के ऊपर लेयर, लेयर के ऊपर लेयर, ताकि नीचे क्या है किसी को पता ना चले। In this the launderer hides his real income by making a mess in the book of accounting and making other suspicious transaction. यहां पर जो Launderer होता है, जो कालाबाजारी करता है, जो money laundering करता है, वो अपनी रियल इनकम को छुपाता है, लेयर ढकता है उसको। The launderer deposit the funds in investment instruments such as bond, stocks and traveler checks or in his bank accounts abroad. Layering में क्या होता है कि जो मनी Launderer होता है वो अपने पैसे को किसी फंड में लगा देगा, म्यूचुअल फंड में, या बॉन्ड खरीद लेगा, स्टॉक खरीद लेगा, ठीक है। मतलब फिजिकल फॉर्म में मनी अपने पास कभी नहीं रखेगा। वो ट्रैवलिंग चेक खरीद लेगा या अब्रॉड में किसी बैंक में लगा देगा। स्विस बैंक का नाम आप लोगों ने सुना ही होगा, भर भर के पैसा है हिंदुस्तानियों का। The account is often opened in the bank account in countries that do not cooperate in anti money laundering operation. और एक बात याद रखिएगा, ये जो नेता, अभिनेता या जो भी मनी Launderer होते हैं, वो अक्सर अपने काले धन को ऐसी जगह पे रखते हैं, ऐसे बैंक अकाउंट में रखते हैं, उन कंट्रीज की बैंक अकाउंट में रखते हैं जो countries anti money laundering operation में कोऑपरेट नहीं करती हैं। कि जितने भी स्विस बैंक में अकाउंट है उनके पीछे का कारण यही है कि Switzerland anti money laundering operation में कोऑपरेट नहीं करती, वो आपको इंफॉर्मेशन नहीं देंगे। इसीलिए आंकड़ा लगाया गया है कि शायद संतानवे लाख अरब रुपए हिंदुस्तानियों के, मैं आपको बता रहा हूं इंडियंस के स्विस बैंक अकाउंट में है। 97 लाख अरब, if I am not mistaken. अब तो बढ़ गए होंगे, क्या पता। तो दूसरा होता है Layering.
तो हमारे जो नेताजी हैं वो स्विस बैंक में पैसे डालते हैं। वो कहते हैं स्विस बैंक का नाम सुने हो ना बे, वहाँ डालो पैसे, कानों कान खबर नहीं होगी किसी को। और तीसरा स्टेप होता है integration. This is the last stage of the money laundering process. Through this process the money sent out और the money spent in the country come backs to the launderer in the form of valid money. भैया काला धन launderer ने बैंक अकाउंट में डाला, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में डाला, नॉन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में डाला, बाहर के मुल्कों की बैंक में लगा दिया, बॉन्ड खरीद लिया, स्टॉक खरीद लिया। क्यों किया? ताकि आखिरी प्रोसेस कंप्लीट हो, Integration हो, उसका काला धन सफेद धन बनकर उसके पास आ जाए। ठीक है, such money often comes back through investing in a company, buying real estate, buying luxury good etcetera. ये आपको अक्सर लगता होगा जैसे कि कुछ लोग होते हैं जिनके पास अभी तक कोई पैसा नहीं है, या अचानक से वो मॉल बनवा लेते हैं, अचानक से उनके बड़े-बड़े घर आ जाते हैं, महँगी लग्जरी गुड्स खरीद लेते हैं, ये सब money laundering करते हैं। मैं हर किसी की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कुछ लोग होते हैं जो अपने काले धन को वाइट धन बनाने के लिए बड़े-बड़े बिल्डिंगों में, बड़े-बड़े मॉलों में, ये जो बड़े-बड़े मॉल बनते हैं ना, इसमें किसी एक का पैसा नहीं लगा होता, इसमें कईयों का पैसा लगा होता है। जब डीमोनेटाइजेशन हुआ तो डीमोनेटाइजेशन के वक्त उठा उठा कर बैंक ये मंदिरों में पैसा क्यों डाला गया? ताकि इनके काले धन वाइट धन हो सके। काले धन को वाइट धन करने के लिए, वाइट मनी बनाने के लिए इंडिया में इतनी जुगत है, इतना जुगाड़ है जिसके बारे में आप सोच नहीं सकते, और बड़े-बड़े लोग इन्वॉल्व होते हैं इसमें। तो नेताजी ने एक ही बात कही कि जोड़ेंगे तोड़ेंगे मगर काला धन कमाकर वाइट धन में कन्वर्ट करेंगे, इतना पैसा कमाएँगे कि धुआँ धुआँ कर देंगे। देखिए नेताजी उड़ा रहे हैं अब मीना बार में, हम्म। मतलब money laundering से इतना पैसा ये लोग कमाते हैं जिसकी कोई हद नहीं है। एक तरीका और है money laundering करने का जो नेता करते हैं अक्सर। नेता नहीं, मैं नेता की बात नहीं कर रहा हूं, सिर्फ नेता का नाम बार-बार इसलिए आ रहा है because हमारे देश में सबसे ज़्यादा कालाबाजारी यही करते हैं, सबसे अधिक आपका launderer यही कहलाते हैं। शेल कंपनी बनाई जाती है। पनामा पेपर लीक के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, और भी कई सारे घोटाले हमारे हिंदुस्तान में निकल कर आए। असल में होता क्या है, शेल कंपनी होती क्या है? शेल कंपनी एक तरह की ऐसी कंपनी होती है जो किसी फिजिकल फॉर्म में अवेलेबल नहीं होती है, सिर्फ पेपर पे अवेलेबल होती है।
जो सिर्फ पेपर पर अवेलेबल होती है उसे कहते हैं शेल कंपनी। और जितने भी launderer होते हैं वो करते क्या है पता है? वो बड़ा दिमाग लगाते हैं। सबसे पहले एक मान लीजिए उनके पास बहुत सारा पैसा है, वो उस सारे पैसों को एक शेल कंपनी में लगाने का या एक कंपनी खोलने का दावा करते हैं जो सिर्फ पेपर के फॉर्म में होती है, किसी फिजिकल फॉर्म में नहीं होती है। ये जो पनामा पेपर लीक था ये शेल कंपनी का ही एक बहुत बड़ा घोटाला था जिसमें ऐश्वर्या राय बच्चन, अमिताभ बच्चन, नवाज शरीफ को जेल हो गई इसके कारण। तो इसमें होता क्या है कि शेल कंपनी खोली जाती है एंड उस शेल कंपनी की एक फेक बैलेंस बैलेंस शीट बनाई जाती है एंड उस कंपनी के नाम पर ये बैंक से लोन उठाते हैं, टैक्स नहीं भरते हैं और जमकर नोट छापते हैं। पनामा पेपर लीक भी यही था। आज भी हिंदुस्तान में कई सारे लोग हैं जो शेल कंपनी बनाते हैं, फिजिकल फॉर्म में सिर्फ पेपर पे वो कंपनी होती है, सरकार से, बैंक से जाकर लोन लेते हैं उस कंपनी पर फेक बैलेंस शीट दिखाकर, एंड सरकार से उनको टैक्स में छूट मिलता है और वो जमकर पैसे छापते हैं। एक तरीका और है money laundering का। नेताजी ने मकान खरीदा पाँच करोड़ का और नेताजी ने पेपर बनवाया सिर्फ दो करोड़ का, पेपर बनवाया सिर्फ दो करोड़ का ताकि स्टैम्प ड्यूटी कम देनी पड़े। यह भी money laundering होती है। नेताजी कह तो रहे हैं यहां भी करूंगा धांधली। और बहुत सारे लोग हिंदुस्तान में ये चीज़ करते हैं कि मकान की जो रियल इनकम है उस इनकम से कम इनकम पर स्टैम्प पेपर बनवाते हैं ताकि स्टैम्प ड्यूटी कम देनी पड़े। हवाला का तरीका तो आप लोगों को पता ही है, इलीगल तरीके से जो एक मुल्कों से दूसरे मुल्कों में पैसा भेजा जाता है। ये सब money laundering के एग्जाम्पल हैं, ये सब money laundering होती है। लेकिन एक बात हिंदुस्तान में आप याद रखिएगा, चाहे आप जितने भी बड़े launderer क्यों ना हो, जिस दिन आपके पाप का घड़ा भरेगा उस दिन आप पकड़ाओगे ज़रूर। ऐसा नहीं है कि आप नोट छापते जाओगे छापते जाओगे छापते जाओगे और इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी की नज़र में नहीं आओगे। देखिए कुछ ना कुछ हमेशा ऐसा ज़रूर होता है कि आप चाहे जितनी भी गलती करो, मैं कोई फिलोसॉफिकल बात नहीं कर रहा हूँ, ये रियलिटी है हिंदुस्तान में। बड़े से बड़े लोग पकड़ाए, जिन लोगों ने money laundering की है सब पकड़ाए। ऐसा तो नहीं है ना कि कोई पकड़ाया नहीं। हाँ, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल बचे रहे, लेकिन उसके बाद पकड़ाए। और जब एक बार जांच एजेंसी इनके पीछे पड़ती है ना, फिर नाक में दम हो जाता है। फिर चाहे वो नेता हो, अभिनेता हो, बड़े से बड़ा launderer क्यों ना हो, कोई भी हो। तो हिंदुस्तान में 2002 में एक एक्ट लाया गया, prevention of money laundering act 2002 में, जिसको तीन बार अमेंड किया जा चुका है, 2005, 2009 और 2012 में। आखिरी अमेंडमेंट 2012 में हुआ, जिसको हमारे देश के उस वक्त के राष्ट्रपति ने 3 जनवरी 2013 को अप्रूव किया और 15 फरवरी को ये लॉ फोर्स में आया। The Prevention of Money Laundering Act 2012 has included concealment of fund. Concealment of fund मतलब होता है अपने पैसे को छुपाना, एक्विजिशन पोजेशन किसी चीज़ पर, किसी चीज़ को हथियाना, किसी का घर हथियाना, किसी की प्रॉपर्टी हथियाना, and use of fund in criminal activities in the list of offence. और पैसे का इस्तेमाल क्रिमिनल एक्टिविटीज़ के लिए करना, देश के विरुद्ध करना, यह सब money laundering के अंदर आता है। और ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ भारत के नॉर्मल नागरिकों के लिए, नॉर्मल सिटीजन के लिए, जो money laundering करेगा, चाहे वो नेता हो, अभिनेता हो, चाहे बड़े से बड़ा बिजनेसमैन हो, ठीक है, बड़े से बड़ा अधिकारी हो, ये सब इस जद के अंदर आएंगे। तो ये पूरा का पूरा जो मैंने जो आपको पूरी की पूरी कहानी बताई, ये थी money laundering की कहानी। हिंदुस्तान में टेररिज्म को फाइनेंस money laundering के द्वारा ही किया जाता है। ये हिंदुस्तान में जो इनस्टेबिलिटी है ना, रहते रहते लोग शाहीन बाग बना देते हैं, रहते रहते पता नहीं कहाँ कहाँ पर प्रोटेस्ट शुरू हो जाते हैं। मेरा एक सवाल है, डेमोक्रेसी है, बोलने का अधिकार है, इसीलिए लोग अक्सर इस हक को लांघ जाते हैं। लोग हमेशा बात करते हैं फंडामेंटल राइट की, क्या कभी किसी ने फंडामेंटल ड्यूटीज़ की बात की? We always talk about article 12 to article 36, but we never talk about article 51A of the Indian Constitution, which consists of the fundamental duties. We have 11 fundamental duties in the Constitution, लेकिन हम लोग कभी, कभी उसकी बात नहीं करते हैं। अगर अधिकार की बात करते हो तो जिम्मेदारियों की बात भी करूं। तो उम्मीद है मेरे द्वारा आपको ये जो money laundering का वीडियो है पसंद आया होगा। वीडियो को दबाकर लाइक शेयर कमेंट कीजिए, Guru Ghantal को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस ज़रूर कीजिए। Thank you so much. मस्त रहिए, हेल्दी रहिए एंड हाँ, सेफ।